Hello friends, आज हम VOLUME - 7 का CHAPTER NO. 2 करने वाले हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने CHAPTER NO. 1 कर लिया था, वो हमारा कंप्लीट हो गया था। आज हम देखते हैं CHAPTER NO. 2, general rules for transit sections and mail office, परिवहन अनुभागों और डाक कार्यालयों के लिए सामान्य नियम। तो इसमें रूल नंबर जो 20 है हमारे पास, इसमें क्या आता है, स्टैम्प्स एंड सील्स, मोहरें और सीलें। Each set is supplied with, तो जितने भी सेट होते हैं प्रत्येक सेट को कौन कौन सी मोहरें सप्लाई की जाती हैं। डेट स्टैम्प, ठीक है, दिनांक वाली स्टैम्प, ए नेम स्टैम्प, नाम वाली मोहर, ए डेट सील, दिनांक वाली सील, और उसके बाद detained late fees not paid stamp. तो ये वाली मोहरें प्रत्येक सेट को सप्लाई की जाती हैं। Insurance seal supply to each sorting mail office, और जो हमारी इंश्योरेंस सील होती है वो किसको सप्लाई की जाती है, प्रत्येक सोर्टिंग मेल ऑफिस, प्रत्येक छंटाई डाक कार्यालय को सप्लाई की जाती है। Remains in possession of head sorting assistant, और ये किसकी अधिकार में रहती हैं, जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, प्रधान छंटाई सहायक होता है, उसकी अधिकार में रहती हैं। When the responsibility of low selection grade supervising officer to close insurance insured articles, insurance seal retained in his custody. जब हमारा लो सिलेक्शन ग्रेड जो पर्यवेक्षण अधिकारी होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी जिम्मेदारी होती है इंश्योर्ड आर्टिकल्स को क्लोज करने की, तो जो इंश्योरेंस सील होती है वो उसकी कस्टडी में रहती है, जो हमारा लो सिलेक्शन सुपरवाइजिंग ऑफिसर होगा। उसके बाद हमारा रूल नंबर 21 है books. Each order book has 200 pages, तो प्रत्येक जो ऑर्डर बुक होती है उसमें टोटल 200 पेजेस होते हैं। और ईच गाइडेंस बुक हैज़, और जो हमारी गाइडेंस बुक होती है, निर्देश वाली पुस्तक होती है, उसमें 100 सीरियली नंबर्ड पेजेस होते हैं। रूल नंबर 22 है portfolio and its contents. Each set of a section supplied with a portfolio provided with a lock and key. तो जितने भी हमारे अनुभाग हैं उसके प्रत्येक सेट को एक पोर्टफोलियो प्रोवाइड करवाया जाता है जिसमें ताला लगा होता है और चाबी भी साथ में होती है। Bearing destination of the section, इसमें क्या होता है, जो डेस्टिनेशन होता है सेक्शन का, अनुभाग का वो, और उसके बाद number of sets to which it belongs, और कितने सेट्स से, कितने जो अनुभाग है जो उसके कितने सेट्स से ये बिलोंग करता है उनका नंबर भी लिखा होता है। Portfolio remains in personal custody of head sorting assistant and mail guard. और जो हमारा पोर्टफोलियो होता है ये किसकी कस्टडी में रहता है, हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट या मेल गार्ड जो होता है उनकी पर्सनल कस्टडी में रहता है। उसके बाद है in sealed bag should be carried. अब जो हमारे सीलबंद थैले होते हैं उनमें क्या कैरी किया जाता है, स्वीपिंग ब्रशेज, बुहारने वाले जो ब्रशेज होते हैं वो, लेट फीस नोटिस बोर्ड, जो लेट फीस वाला नोटिस बोर्ड होता है, बॉल ट्विंस, ये क्या होती है, बॉल ट्विंस होती हैं जो हमारे सूतली वाले गोले होते हैं, ठीक है, जो धागे होते हैं। सीलिंग बैग्स, जो मोम जिसका यूज़ सीलिंग के लिए किया जाता है।
स्टैम्प ब्रश, जो ब्रशेज स्टैम्प को साफ़ करने के लिए किए जाते हैं। लेबल्स फॉर बैग्स, बैग जो थैले होते हैं उनके लिए labels. Seal holder and wooden blocks covers extra. तो ये सारी चीज़ें किसमें सप्लाई की, किसमें कैरी की जाती हैं, जो हमारे सील बंद थैले होते हैं उनमें कैरी की जाती हैं। उसके बाद आती है हमारे पास stationery. The stationery rate list issued by the superintendent. तो जो हमारी स्टेशनरी होती है उसकी जो रेट लिस्ट है वो किसके द्वारा इशू की जाती है, जो हमारा अधीक्षक होता है उसके द्वारा इशू की जाती है। Head sorting assistant of each set of various section attach to record office will be supplied by record officer on first of every month supplied by the stationery, supply the stationery. तो इसमें क्या होता है, जो भी हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, प्रधान छंटाई सहायक होता है, उसको स्टेशनरी किसके द्वारा भेजी जाती है, जो हमारा रिकॉर्ड ऑफिसर होता है वो उसको प्रत्येक महीने की पहली तारीख को स्टेशनरी सप्लाई करता है। उसके बाद आते हैं हमारे पास hand bags. A hand bag supply to each sorting assistant, each mail guard and each van attendant of section to keep his personal luggage. तो जो हमारे हैंड बैग्स होते हैं ये किसको सप्लाई किए जाते हैं, प्रत्येक छंटाई सहायक को, मेल गार्ड को, और जो हमारे वैन अटेंडेंट होते हैं, जो हमारी वैन होती है मेल वाली, उसके जो अटेंडेंट होते हैं उनको हैंड बैग्स सप्लाई किए जाते हैं। और इसमें वो अपना निजी सामान भी रख सकते हैं। उसमें जो हैंड बैग्स होते हैं उनमें इनका निजी सामान होगा। This hand bag and roll of bedding not exceeding one metre in length and by one point two metre in girth. तो जो हमारे हैंड बैग्स होते हैं इनकी, या फिर जो रोल ऑफ बेडिंग होते हैं, ये रोल ऑफ बेडिंग क्या होते हैं, जो बिस्तर होता है उसके पुलिंदे जो होते हैं उनको कहते हैं रोल ऑफ बेडिंग। तो इसमें क्या है हमारे पास कि इनकी जो लंबाई है एक मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और गोलाई में ये एक पॉइंट दो मीटर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। Relation of staff with record officer. अब जो हमारा स्टाफ है जो रिकॉर्ड ऑफिसर के साथ उसका क्या रिलेशन होगा, staff attached to a particular record office are directly subordinate to record officer. किसी भी निर्धारित रिकॉर्ड ऑफिस के साथ जितना भी स्टाफ अटैच है, जितना भी स्टाफ जुड़ा हुआ है, वो डायरेक्टली किसके अंडर आएगा, वो हमारा रिकॉर्ड ऑफिसर जो होगा उसके अंडर आएगा। Head sorting assistant will ordinarily receive through the record officer all instructions affecting changing in sorting list or in departmental procedure. तो इसमें क्या है हमारे पास कि जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा उसको जो हमारा रिकॉर्ड ऑफिसर होगा उसके द्वारा इंस्ट्रक्शन दी जाएगी। कब दी जाएगी, जब भी कोई सॉर्टिंग लिस्ट में कुछ भी चेंज होता है या फिर डिपार्टमेंटल प्रोसीजर में कोई भी चेंज आती है, तो जो हमारा रिकॉर्ड ऑफिसर है वो इंस्ट्रक्शन किसको देगा, हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट को देगा।
It is the it is the duty of head sorting assistant to receive personally work papers of the set from record officer. तो जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उसकी यह ड्यूटी होती है कि वो पर्सनली जो भी वर्क पेपर्स हैं उनको रिकॉर्ड ऑफिसर से प्राप्त करे। उसके बाद हमारा आता है rule number 26, attendance at record office. अब जो हमारा रिकॉर्ड ऑफिस होता है वहाँ पे attendance, all officials must unless exempted from record office attendance. तो जितने भी ऑफिशियल्स हैं, जितने भी कर्मचारी हैं, अगर उन जो भी रिकॉर्ड ऑफिस से संबंधित है, अगर उनको छूट नहीं है, जो रिकॉर्ड ऑफिस अटेंडेंस है उससे अगर उनको छूट नहीं है, तो attend punctually at the record और sub record office to which they are attach. तो उनको पंक्चुअली जो रिकॉर्ड ऑफिस या फिर सब रिकॉर्ड ऑफिस जिससे भी वो जुड़े हुए हैं वहाँ पे उनको प्रेजेंट होना पड़ेगा, वहाँ पे उनको आना पड़ेगा during attendance hours and sign the attendance book. और उनको वहाँ पे जो, जो अटेंडेंस आवर्स होंगे उनमें वहाँ पे अटेंड होके उनको जो अटेंडेंस बुक है उसके ऊपर साइन करने पड़ेंगे। Any such official apply for and is granted for casual leave for day. अगर ऐसे कोई भी ऑफिशियल्स कर्मचारी लीव के लिए अप्लाई करते हैं या फिर उनको कैजुअल लीव मिल भी जाती है अटेंडेंस वाले दिन, तो casual leave only for half a day, तो सिर्फ ये जो कैजुअल लीव होगी आधे दिन के लिए ही होगी। Checking and submission of work papers. Checking of work papers and preparation of daily report performed by the head sorting assistant, other sorting assistants at end of duty hours. तो जो हमारे वर्क पेपर्स हैं उनको चेक और उनको तैयार किसके द्वारा किया जाता है, जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है या फिर जो बाकी असिस्टेंट्स होते हैं उसकी सहायता से हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट उनको तैयार करेगा। और कब करेगा, ड्यूटी आवर्स के ख़त्म होने पर and before enclosing them in bag of work papers for dispatch to record office. और जब रिकॉर्ड ऑफिस को डिस्पैच करने से पहले जब उनको जो बैग्स हैं वर्क पेपर्स वाले उनमें एनक्लोज कर किया जाएगा तो उससे पहले उनको चेक किया जाएगा। प्रेपरेशन ऑफ डेली रिपोर्ट्स, अब जो डेली रिपोर्ट्स हैं उनको तैयार करना। अब यहाँ पे हमारे पास इंपॉर्टेंट क्या आता है, ये किसके ऊपर बनाई जाती हैं जो डेली रिपोर्ट्स होती हैं, तो ये एम एस एटी थ्री के ऊपर बनाई जाती हैं। Head sorting assistant is required to submit to superintendent through record officer a daily report in which irregularities observed by him. तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उसको सबमिट करनी पड़ती है जो डेली रिपोर्ट होती है सुपरिटेंडेंट को। ये और किसके थ्रू करता है, जो रिकॉर्ड ऑफिसर होता है उसके थ्रू करता है। और इसमें क्या होता है, जितनी भी इरेगुलरिटीज़ अनियमितताएँ वो ऑब्जर्व करता है हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट, तो इसमें वो सारी लिखी होती हैं। सुपरवाइज़र स्पीड पोस्ट सेंटर, अब जो स्पीड पोस्ट केंद्र का पर्यवेक्षक अधिकारी होगा, also use same format M S eighty three for submitting his daily report to the manager speed post. तो जो हमारा सुपरवाइज़र होगा स्पीड पोस्ट सेंटर का, वो भी अगर जब मैनेजर को स्पीड पोस्ट के बारे में डेली रिपोर्ट सबमिट करता है तो वो भी सेम फॉर्मेट का यूज़ करता है, एम एस एटी थ्री का यूज़ करता है।
Important irregularities extra to be noted in, तो जो भी ज़रूरी अनियमितताएं होती हैं उनको कैसे नोट किया जाता है, rough notebook and mention in daily report. उनको रफ नोटबुक में नोट किया जाता है और उनको डेली रिपोर्ट में भी मेंशन किया जाता है। Delivery of empty bags to record office. अब जो हमारे रिकॉर्ड ऑफिस होते हैं उनको डिलीवरी कैसे की जाती है, जो एम्प्टी बैग्स होती हैं उनकी sent to unit bag office और डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस कंसर्न, तो संबंधित डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस या फिर यूनिट बैग ऑफिस को उन्हें भेज दिया जाता है। Prepared pre preparation of work papers, जो वर्क पेपर्स होते हैं उनको तैयार करना। Work papers for next trip और working hours of set supplied by record officer to mail agent और हेड मेल गार्ड और मेल गार्ड। तो जो वर्क पेपर्स होते हैं नेक्स्ट ट्रिप के लिए और जो वर्किंग आवर्स होते हैं सेट के, वो किसके द्वारा सप्लाई किए जाते हैं, रिकॉर्ड ऑफिसर के द्वारा सप्लाई किए जाते हैं। और किसको किए जाते हैं, जो मेल गार्ड या हेड मेल गार्ड होता है उसको सप्लाई किए जाते हैं। Receipt of empty bags from record office, record office से एम्प्टी खाली बैग्स को, खाली थैलों को प्राप्त करना। The head sorting assistant receive from the record officer the empty bags and labels required for the use of the set during its next trip और वर्किंग आवर्स। अब जो हमारे खाली थैले होती हैं वो रिकॉर्ड ऑफिसर से प्राप्त कैसे किए जाते हैं, जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है वो उनको रिसीव करता है, जो रिकॉर्ड ऑफिसर होता है उससे खाली थैलों को प्राप्त करता है। एंड दी एम्प्टी बैग्स, तो खाली थैलों को प्राप्त करता है। एंड उसके बाद जो लेवल्स होते हैं जो भी उन्हें चाहिए होते हैं उनकी स्ट्रिप ट्रिप के लिए या फिर जो उनके वर्किंग आवर्स में यूज़ होने वाले हैं वो भी जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट है किससे प्राप्त करेगा, जो रिकॉर्ड ऑफिसर होगा उससे। Attendance of set on railway platform, अब जो हमारा सेट होता है उसकी अटेंडेंस कैसे होती है, जो रेलवे प्लेटफॉर्म पे उसकी अटेंडेंस कैसे लगती है, एट चेंजिंग स्टेशन, जो बदली स्टेशन होता है। अगर आपने एमटीएस की तैयारी की हो तो आपको पता होगा कि चेंजिंग स्टेशन क्या होता है, जहाँ पे एक सेट दूसरे सेट को अपना काम सौंपता है, ठीक है, वहाँ उसको कहते हैं चेंजिंग स्टेशन। तो उसमें क्या होता है, the relieving set should be present on the platform before the arrival of the train by which it has to be proceed. तो इसमें क्या होता है कि जो रिलीविंग भारमुक्त सेट होता है वो जो ट्रेन होती है उसके आने से पहले, उसके पहुंचने से पहले प्लेटफॉर्म पर प्रेजेंट रहता है जिसमें उनको जाना है, जिस ट्रेन में उनको जाना है उसके पहुंचने से पहले ही वो वहाँ पे प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट रहेगा। The set about to be proceed on the trip should be present at least half an hour before the departure of the train. और जो सेट होगा जिसने अभी आगे जाना है ट्रिप के लिए, तो वो क्या करेगा, कम से कम आधा घंटा ट्रेन के निकलने से आधा घंटा पहले वहाँ पे पहुँच जाएगा।
Sudden and serious illness of an official on duty, अगर जो कोई भी ऑफिशियल है ड्यूटी पे एकदम से अचानक से बीमार हो जाता है तो क्या होगा, mail agent mail guard should communicate the fact with as little delay as possible to guard of train. तो जो मेल एजेंट होगा या मेल गार्ड होगा वो इस चीज़ को किस, जो ये अगर कुछ भी ऐसा हो जाता है, कोई भी बीमार हो जाता है तो इसको किसे बताएगा, जो गार्ड होगा ट्रेन का उसको बताएगा जितनी जल्दी हो सके। And also report it to the superintendent, और जो सुपरिटेंडेंट होगा, अधीक्षक होगा, उसको भी रिपोर्ट की जाएगी। इन केस मेल ऑफिस, अगर मेल ऑफिस जो डाक कार्यालय है उसके केस में क्या करेंगे, उस स्थिति में क्या करेंगे, head sorting assistant should communicate the fact to superintendent. तो जो प्रधान छंटाई सहायक होगा वो इस चीज़ के लिए अधीक्षक को रिपोर्ट करेगा, उसको बताएगा सुपरिटेंडेंट को। If head sorting assistant himself taken ill, अगर जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट है वो खुद बीमार हो जाता है तो जो senior sorting assistant should assume the charge, तो जो सीनियर सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा वो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट का चार्ज एज्यूम करेगा, उसको लेगा और of the set and act as directed. और जो हमने पीछे पढ़ा, जो हमने in case of mail office या दूसरे में पढ़ा, सेम वैसा ही वो भी एक्ट करेगा। मेल एब्स्ट्रैक्ट, अब जो हमारा मेल एब्स्ट्रैक्ट एब्स्ट्रैक्ट होता है इसमें इंपॉर्टेंट क्या है हमारे पास कि एम फोर्टी टू किसके लिए बनाया जाता है, ट्रांजिट सेक्शन के लिए, परिवहन अनुभाग के लिए। एंड जो M S M forty three होता है ये किसके लिए बनाया जाता है, जो मेल ऑफिस होते हैं उनके लिए बनाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। Mail abstract has two parts, अब जो हमारे मेल एब्स्ट्रैक्ट एब्स्ट्रैक्ट होते हैं इसमें टू पार्ट्स होते हैं, मेल्स और bags. Mail abstract M forty two for transit sections के लिए बनाया जाता है, mail abstract for mail office M forty three पे बनाया जाता है। In all cases of exchange of mail where no mail list is use, तो जितने भी मेल्स के एक्सचेंज होते हैं जहाँ पे मेल लिस्ट का यूज़ नहीं किया जाता है, receipt should be taken for a bag, तो जो भी रिसिप्ट बैग के लिए ली जाती है तो कहाँ से ली जाती है, रिसिप्ट बुक जो होती है पोस्ट ऑफिस, मेल ऑफिस या फिर सेक्शन की अनुभाग की, वहाँ से। और बाकी केसेस में receipt should be taken by the mail carrier in the mail P H book, और जो बाकी केसेस हैं उसमें जो रिसिप्ट ली जाएगी मेल कैरियर द्वारा वो किस में से ली जाएगी, मेल पी एच बुक। इसमें याद रखना है मेल पी एच बुक कौन सी होती है, फॉर्म एम एस ट्वेंटी एट पे जो बनती है। उसके आगे हमारा केज ट्रांजिट बैग। अब जो हमारा केज ट्रांजिट बैग है ये होता क्या है, कटघरा परिवहन थैला। तो इसमें क्या होता है कि जब भी किसी दूरस्थ स्थान के लिए बहुत सारे बैग होते हैं तो उनको एक पिंजरे टाइप बैग में, बड़े से बैग में डाल के भेजा जाता है, उसको फिर लॉक कर दिया जाता है, सील कर दिया जाता है, ताकि जब भी कहीं पे सॉर्टिंग करनी पड़े तो उसके इतने सारे बैग्स हैं उनको अलग अलग से सॉर्ट ना करना पड़े। सिंपल जो केज ट्रांजिट बैग होगा उसकी सील्स वगैरह चेक की जाएंगी और उनको आगे भेज दिया जाएगा। ठीक है, अननेसेसरी हैंडलिंग से बचाने के लिए केज ट्रांजिट बैग का यूज़ किया जाता है।
Head sorting assistant examine the seals, codes, labels and conditions of the bag. Head sorting assistant होगा जो वो जांच करेगा सील्स की, कोड्स की, लेवल्स की और जो बैग्स होंगे उनकी कंडीशन की। The key key of case transit bag forward in sealed cover. तो ये हमारा एक प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन आया भी था कि जो हमारा केस ट्रांजिट बैग होता है उसको कैसे फॉरवर्ड करते हैं, तो उसको हम सील्ड कवर में फॉरवर्ड करते हैं। Disposal of mails addressed to a section of mail office. तो ऐसी मेल्स जिनको सेक्शन, जिनको अनुभाग या फिर मेल ऑफिस डाक कार्यालय के पते पर भेजा गया हो, उनका निपटान कैसे किया जाएगा। The transit bags addressed to a section और मेल ऑफिस ओपनड बाई, तो किसके द्वारा ये खोले जाते हैं? जो भी हमारे ट्रांजिट बैग्स किसी अनुभाग या फिर डाक कार्यालय के पते पर भेजे जाते हैं, मेल गार्ड और मेल एजेंट हिमसेल्फ, तो उनको मेल गार्ड या फिर मेल एजेंट खुद खोलेगा। And mail list found inside the transit bags, और जो ट्रांजिट बैग्स होंगे उसके अंदर उसको एक मेल लिस्ट भी मिलेगी। Preparation of mail list dispatched and entries in mail list. तो मेल लिस्ट को तैयार करना, जो डिस्पैच होता है, मतलब कि प्रेषित मेल लिस्ट होती है उसको तैयार करना और उसके बीच जो मेल लिस्ट होती है उसमें एंट्रीज करना। Prepared by head sorting assistant in duplicate. तो ये किसके द्वारा तैयार की जाती है? हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा डुप्लीकेट में तैयार की जाती है। The mail list prepared will show the number of due mails and unusual mail actually dispatch. तो एक्चुअल में टोटल कितनी ड्यू मेल्स और अनयूजुअल मेल्स डिस्पैच की गई हैं, प्रेषित की गई हैं, उस हिसाब से जो मेल लिस्ट है उसको तैयार किया जाएगा, उसमें ये सारी चीज़ें शो होंगी। क्लोज ऑफ ट्रांजिट बैग, अब जो हमारा ट्रांजिट बैग है उसको बंद करना। When transit bag is made up, जब भी ट्रांजिट बैग बनाया जा, बनाया जाता है, it should be checked with the entries in the mail list. तो मेल लिस्ट में जो एंट्रीज डाली गई होती हैं उसके साथ इसको चेक किया जाता है। Transit bag always be closed and sealed in the presence and under the direct supervision of head sorting assistant, head mail guard और मेल एजेंट। और जब भी ट्रांजिट बैग को क्लोज किया जाता है और उसको सील लगाई जाती है तो किसकी प्रेजेंस में और डायरेक्ट सुपरविजन में किया जाता है ये सारा काम किसकी देखरेख में करते हैं? जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, हेड मेल गार्ड होता है या फिर मेल एजेंट, इनमें से किसी एक की प्रेजेंस में और डायरेक्ट सुपरविजन में उसकी सीधी देखरेख में ये काम किया जाएगा। अब शुरू होता है हमारा chapter number three, sorting mail office, छंटाई डाक कार्यालय। अभी हमारा इसमें क्या है, इसमें हमें पार्ट्स में है, ठीक है। तो इसमें पार्ट नंबर वन है जो मेल डिपार्टमेंट। अब जो हमने पीछे पढ़ा था कि हमारा जो सॉर्टिंग मेल ऑफिस होता है, जो छंटाई डाक कार्यालय होता है, वो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में डिवाइड है, ठीक है। उसके जो सेट्स होते हैं वो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में डिवाइड है। उसमें हमारे पास अब हमारे पास आता है mail department. Duties and responsibilities of head sorting assistant.
तो जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उसकी क्या जिम्मेदारी होती है और उसकी क्या ड्यूटी होती है। The work connected with receipt, custody and dispatch of mails, opening of bags addressed to office. तो जो भी ऑफिस के पते पर भेजेगी कोई भी डाक की प्राप्ति, उनकी अभिरक्षा या फिर मेल को प्रेषित करना और जो बैग्स होते हैं उनको खोलना, ये सब किसके जिम्मेदारी होगी? सॉर्टिंग असिस्टेंट, जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा उसकी जिम्मेदारी होगी। बट इसमें हमारे पास जो बैग्स वो ओपन करेगा वो रजिस्टर्ड या रजिस्टर्ड पैकेट या फिर पार्सल थैले नहीं होंगे। एंड क्लोजिंग ऑफ बैग्स, और थैलों को बंद करना, made up by set other than, तो जो थैले हैं उनको भी बंद करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट, जो भी सेट के द्वारा बनाए जाते हैं, बट इसमें वो, अ, रजिस्टर्ड या फिर रजिस्टर्ड पैकेट या पार्सल थैलों को क्लोज नहीं करेगा। His responsibility begins with receipt of mails, तो मेल्स की प्राप्ति के साथ ही जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट है उसकी जिम्मेदारी शुरू हो जाती है। In sorting office the head sorting assistant also responsible for bags receives, uh, received are carefully examined, insured articles received in insured bags weighed correctly and opened by sorting assistant in his presence. और सॉर्टिंग ऑफिस में वो क्या करेगा, जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा वो किस चीज़ के लिए जिम्मेदार होगा, जितने भी बैग्स रिसीव होते हैं उनको ध्यानपूर्वक उनकी जांच करना, इंश्योर्ड आर्टिकल्स जो भी इंश्योर्ड बैग्स में रिसीव होते हैं उनको, उनका भार तोलना, उनको, उनका वेट करना, अ, बिल्कुल सही सही वेट करना, और जो सॉर्टिंग असिस्टेंट है वो उनकी जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा उसकी प्रेजेंस में इनको ओपन करेगा। सुपरविजन ऑफ सेट, अब सेट की निगरानी, head sorting assistant as head of set, तो जो सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, अ, हेड होने, सेट का हेड होने के नाते वो किस चीज़ के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, for the general supervision of all the department. तो जो भी, अ, उसका डिपार्टमेंट है, जो भी सेट है, उसकी निगरानी के लिए भी, उसके सुपरविजन के लिए भी वो जिम्मेदार होगा। Sorting of unregistered letter mail articles, जो अनरजिस्टर्ड गैर पंजीकरण वाले जो पंजीकृत लेटर्स होते हैं उनके लिए, उनकी सॉर्टिंग, उनकी छंटाई। Head sorting assistant is required not only to supervise it carefully and diligently but, तो जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है वो सिर्फ, अ, यही नहीं, सुपरविजन का काम ही नहीं देखेगा, सुपरवाइज ही नहीं करेगा ध्यानपूर्वक और, अ, डिलिजेंटली, बट उसके साथ साथ उसको क्या भी करना पड़ेगा, assistant assist in the sorting of unregistered articles when not engaged in supervision. तो यही नहीं कि उसको सिर्फ सुपरविज़न ही करना है, उस वो अगर अपने काम में सुपरविज़न में अगर वो बिजी नहीं है, उसमें व्यस्त नहीं है, तो वो छंटाई में भी सहायता कर सकता है। अटेंडेंस ऑफ सेट, अब सेट की हाजिरी। Every set of a mail office should will maintain an attendance register. तो प्रत्येक सेट किसी भी डाक कार्यालय का प्रत्येक सेट एक हाजिरी रजिस्टर, अटेंडेंस रजिस्टर मेंटेन करेगा।
The officials on duty should sign the register in token of their attendance against the names. तो जितने भी कर्मचारी ड्यूटीज़ पर आएंगे वो अपनी हाजिरी, जो उनका रजिस्टर होगा, अटेंडेंस रजिस्टर होगा, उसके अपने नाम के आगे हाजिरी लगाएंगे ताकि उसका एक प्रमाण रह जाए। ओपनिंग ऑफ मेल बैग्स, अब जो डाक थैले होते हैं उनको खोलना। Mail bags addressed to office should be open by head sorting assistant himself. तो जो भी बैग्स, जो भी थैले ऑफिस के पते पर भेजे जाते हैं उनको किसके द्वारा खोलना चाहिए? जो हेड, हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उसके द्वारा स्वयं उनको खोला जाना चाहिए। And express mail bags will be open first, और जो एक्सप्रेस मेल बैग होते हैं, तुरंत डाक थैले होते हैं, उनको पहले खोला जाना चाहिए। रजिस्टर्ड बैग रिसीव्ड, प्राप्त रजिस्ट्री थैले। The registered bag taken from each mail bag should be examined to see that it is in good condition और नॉट. तो रजिस्टर्ड बैग जो भी प्राप्त होते हैं, जितने भी मेल बैग्स होते हैं उनमें से जितने भी रजिस्टर्ड बैग्स प्राप्त होते हैं उनको ध्यानपूर्वक से, उनको अच्छे से उनकी जांच की जाती है यह देखने के लिए कि वो अच्छी कंडीशन में है या नहीं। Then it should be transferred, और फिर उसके बाद उनको भेजा जाता है अंडर रिसिप्ट, रसीद में लेकर टू रजिस्ट्रेशन सॉर्टिंग असिस्टेंट। और जो ये रसीद ली जाएगी किस में ली जाएगी? जो रजिस्टर्ड एब्स्ट्रैक्ट होगा, जो रजिस्ट्री सार होगा उसमें रसीद ली जाएगी। उसके बाद जो रजिस्ट्रेशन सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा उसको भेज दी जाएगी। पार्सल मेल आर्टिकल्स रिसीव्ड, जो पार्सल प्राप्त पार्सल डाक वस्तुएं होती हैं, parcel mail articles from each mail bag should be checked with the total entries in parcel list. तो इसमें क्या होता है कि जो भी आर्टिकल्स, पार्सल आर्टिकल्स होते हैं, जो भी हमारे मेल्स बैग में से प्रत्येक मेल बैग से रिसीव किए जाते हैं उनको चेक किया जाता है। जो पार्सल लिस्ट बनाई गई होती है उसमें जो एंट्रीज डाली गई होती हैं उसके साथ उनको मिलाया जाता है। Then articles transferred with parcel list, उसके बाद जो पार्सल लिस्ट होती है उसके साथ जो आर्टिकल्स होते हैं पार्सल मेल वाले उनको कहाँ को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है रसीद में लेकर, पार्सल सॉर्टिंग असिस्टेंट। तो इसमें हमारे पास याद रखने के लिए क्या है, जो रजिस्टर्ड आर्टिकल्स, जो रजिस्टर्ड बैग्स प्राप्त होते हैं वो रजिस्ट्रेशन सॉर्टिंग असिस्टेंट को भेजे जाते हैं और उनकी जो रसीद ली जाती है वो कहाँ से ली जाती है, रजिस्टर्ड एब्स्ट्रैक्ट में बना ली जाती है। और जो पार्सल बैग्स होते हैं वो किसको भेजे जाते हैं, सॉर्टिंग, जो पार्सल सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उसको। और जो इसकी रिसिप्ट ली जाती है वो कहाँ से कहाँ ली जाती है, पार्सल एब्स्ट्रैक्ट में, जो पार्सल सार होगा उसमें ली जाएगी। ओपनिंग ऑफ अदर बैग्स, और बाकी थैलों को खोलना। The branch office bags addressed to mail office should be opened by the mail sorting assistant himself. तो जो भी मेल ऑफिस के पते पर भेजे गए शाखा डाकघर के, शाखा डाकघर थैले होते हैं उनको कौन खोलेगा, मेल सॉर्टिंग असिस्टेंट। जो मेल सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा, डाक छंटाई सहायक होगा, वो खुद खोलेगा। And bags with the unregistered articles enclosed in them then handed over to concerned sorting assistant. और फिर उसके बाद जो थैले होंगे विद अनरजिस्टर्ड जो आर्टिकल्स होंगे उसमें गैर रजिस्ट्री वाले जो भी आर्टिकल्स होंगे उनमें एनक्लोज जो भी होंगे उनको किसे सौंप देगा, संबंधित छंटाई सहायक को सौंप देगा।
Receipt of articles and bags for dispatch, प्रेषण के लिए वस्तुओं और थैलों की प्राप्ति। All articles and bags to be dispatched will be brought by the sorting assistant. तो जो भी आर्टिकल्स या फिर बैग्स प्रेषित किए जाने होते हैं वो किसके द्वारा लाए जाते हैं? सॉर्टिंग असिस्टेंट जो भी इंचार्ज होगा उसके द्वारा लाए जाएंगे। ऑफ अदर डिपार्टमेंट्स, तो बाकी डिपार्टमेंट्स का जो भी इंचार्ज होगा सॉर्टिंग असिस्टेंट वो लाएगा। क्यों किसके पास लेके आएगा? To sorting mail sorting assistant, जो डाक छंटाई सहायक होगा उसके पास लेके जाएगा। Who is responsible that they are received in sufficient time before the hour at which they are to be dispatch. तो जिस समय वो डिस्पैच किए जाने हैं उससे पहले ही वो पहुंच जाएं, इस चीज़ की किसकी जिम्मेदारी होती है? मेल सॉर्टिंग असिस्टेंट की। अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स फॉर डिस्पैच, प्रेषण के लिए गैर रजिस्ट्री वस्तुएं। रिसीव्ड फ्रॉम सॉर्टिंग असिस्टेंट, तो ये किसके, किससे रिसीव की जाती हैं? जो सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, छंटाई सहायक होता है, उससे रिसीव की जाती हैं। The head sorting assistant should before placing them in mail bags in which they are to be forwarded examine some of the articles with a view to the correction of errors in sorting. अब जो हमारे अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स होते हैं जिनको प्रेषित करना है वो किसके द्वारा रिसीव किए जाते हैं? सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा रिसीव किए जाते हैं। और जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है उनको उन मेल बैग्स में रखने से पहले जिनमें उन्हें आगे भेजा जाना है उससे पहले वो जांच करेगा, कुछ एक आर्टिकल्स की जांच करेगा ताकि कोई भी छंटाई में हुई भूलों को सुधारने के लिए वो कुछ एक आर्टिकल्स की जांच भी करेगा। If there are more than 15 paid और unpaid and insufficiently paid station articles, अगर एक पंद्रह से ज़्यादा पेड, अनपेड या फिर इनसफिशिएंटली पेड स्टेशन आर्टिकल्स हैं, देन वो क्या करेगा? पेड या फिर अनपेड स्टेशन बंडल्स बनाएगा। Preparation of mails for dispatch, प्रेषण के लिए डाक तैयार करना। A sufficient time before the hours fixed for the dispatch of mail the bags are for dispatch should be sorted. तो काफ़ी समय पहले जब डाक को प्रेषित किया जाना है उस समय से काफ़ी समय पहले जो बैग्स प्रेषित करने हैं उनको क्या किया जाता है? उनको सॉर्ट कर लिया जाता है, उनकी छंटाई कर ली जाती है। The mail bags and packet bags made up by the set should be sorted with forward bags. और जो मेल बैग्स या पैकेट्स बैग सेट के द्वारा बनाए जाते हैं उनको किसके साथ सॉर्ट किया जाता है? जो फॉरवर्ड बैग्स होते हैं जिन्हें आगे भेजा जाना है उन बैग्स के साथ उनको भी सॉर्ट किया जाता है। Parcel and packet bags for dispatch, प्रेषण के लिए पार्सल और पैकेट थैले। Parcel bags made up by the set will be received from the parcel sorting assistant and hand over to sorting assistant to forward. तो जो भी पार्सल या पैकेट्स बैग होते हैं प्रेषण करने के लिए वो किसके द्वारा बनाए जाते हैं? सेट के द्वारा बनाए जाते हैं। और किससे रिसीव करने चाहिए? जो पार्सल सॉर्टिंग असिस्टेंट है उससे रिसीव करने चाहिए। और किसको हैंड ओवर करने चाहिए? सॉर्टिंग असिस्टेंट को। उनको आगे भेजने के लिए वो सॉर्टिंग असिस्टेंट को हैंड ओवर किए जाने चाहिए। Examination and arrangement of work papers, कार्यपत्रों की जांच और व्यवस्था। Examination of work papers is an important duty. Work papers की एग्जामिनेशन करना एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट ड्यूटी है। And performed by the head sorting assistant personally before the sorting assistant leave the railway station और ऑफिस। और ये किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है, किसके द्वारा ये काम किया जाता है? जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है, प्रधान छंटाई सहायक होता है, उसके द्वारा किया जाता है। और कब करता है? बिफोर लीविंग दी, जो हमारा रेलवे या स्टेशन या फिर जो ऑफिस होगा, कार्यालय होगा, उसको छोड़ने से पहले जो हमारा हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट है वो वर्क्स जो वर्क पेपर्स होंगे उनकी वो जांच कर लेगा, उनको रिसीव कर लेगा। Before closing working of the day, तो काम समाप्त करने से पहले जो, जो भी वर्क है, का, काम है, ड्यूटी है, उसको ख़त्म करने से पहले head sorting assistant should obtain from the registration and parcel sorting assistants work papers relating to their departments. तो जो भी वर्क पेपर्स रजिस्ट्रेशन या फिर पार्सल सॉर्टिंग असिस्टेंट्स के डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, वो जो भी काम है, जो भी डे है, उसके वर्किंग आवर्स ख़त्म होने पर क्या करेगा, सो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट उनसे प्राप्त कर। Custody of stamps, seals, keys and blank forms, मोहरों, सीलों, कुंजियों और कोरे फॉर्मों की अभिरक्षा। Before closing of day, head sorting assistant must collect all the stamps and seals and lock them up. तो ठीक है, क्लोज करने से पहले, कार्यालय को बंद करने से पहले जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होगा वो उस कलेक्ट कर लेगा जितनी भी स्टैम्प्स और सील्स होंगी और उनको लॉक करके रख देगा। Insurance seal remains in possession of head sorting assistant, और जो इंश्योरेंस सील होगी वो किसके अधिकार में रहेगी? हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के। और जो बाकी कीज होंगी ऑफिस की must be kept by the head sorting assistant personally, और वो हेड प्रधान छंटाई सहायक के द्वारा पर्सनली रख ली जाएंगी, उनको हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट अपने पास रखेगा। Final duties before quitting office, कार्यालय छोड़ने से पहले अंतिम कार्यालय कार्य। The head sorting assistant should carefully examine each sorting compartment to see that no article are left in it unsorted. तो कार्यालय छोड़ने से पहले जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट है उसका अंतिम कार्य क्या होगा, वो ध्यानपूर्वक से जांच करेगा जितने भी सॉर्टिंग कंपार्टमेंट्स हैं, सॉर्टिंग वाले जितने भी खाने हैं उनको ध्यान से देखेगा कि उनमें कोई भी आर्टिकल बिना छंटे हुए तो नहीं रह गया, बिना छंटाई के कोई आर्टिकल उनमें तो नहीं पड़ा है। And also see that the articles of stationery stamps are carefully placed in portfolio. और उसके साथ साथ ये भी चेक करेगा कि जो लेखन की सामग्री है, स्टैम्प्स हैं, उनको ध्यान से पोर्टफोलियो में रख दिया गया है या नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारा चैप्टर, जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री है उसका सेकंड पार्ट खत्म हो जाता है, इसके फर्स्ट पार्ट खत्म हो जाता है, तो सेकंड पार्ट हम कल करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.